Rajasthan Royals IPL 2024 के पॉइंट्स टेबल पर 16 अंक लेकर टॉप पर बैठे हैं। वहीं दूसरी ओर Sunrisers Hyderabad 10 पॉइंट के साथ पाँचवें स्थान पर मौजूद है। दोस्तों, अगर आप भी टॉस मैच सेशन की सटीक रिपोर्ट जानना चाहते हैं तो आप Sanju bhai से संपर्क करें, इनका काम बहुत बेहतर है। मैंने खुद इनका काम चेक किया है, तो एक बार आप इनसे संपर्क ज़रूर करें। इनका कॉन्टैक्ट नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सनराइजर्स हैदराबाद और Rajasthan Royals के बीच राजीव गांधी स्टेडियम हैदराबाद में IPL 2024 का 50वां मैच गुरुवार यानी 2 मई को खेला जाएगा। Rajasthan Royals ने सीजन में अब तक खेले गए 9 मैचों में से 8 में जीत हासिल की है और IPL 2024 के पॉइंट्स टेबल पर 16 अंक लेकर टॉप पर बैठे हैं। वहीं दूसरी ओर Sunrisers Hyderabad की टीम है जिसने 9 में से 5 मुकाबले ही जीते हैं, 10 पॉइंट्स के साथ पांचवें स्थान पर मौजूद है। Sunrisers Hyderabad ने टूर्नामेंट में पिछले मुकाबले में चेन्नई सुपर किंग्स का सामना किया था, जिसमें चेन्नई सुपर किंग्स ने 78 रनों से जीत दर्ज की थी। सीएसके ने पहले बल्लेबाजी करते हुए 20 रन बनाए थे और उसके जवाब में एसआरएच 18.5 ओवर में ही 134 रन पर ऑल आउट हो गई थी। वहीं Rajasthan Royals की बात करें तो उन्होंने अपने पिछले मुकाबले में लखनऊ सुपर जायंट्स के खिलाफ 7 विकेट से जीत हासिल की थी। लखनऊ ने पहले बल्लेबाजी करते हुए उस मैच में एक सौ छियानवे रन बनाए थे, जिसके जवाब में राजस्थान ने 6 गेंद शेष रहते हुए मुकाबला अपने नाम कर लिया था। मैच जानकारी। Match Sunrisers Hyderabad versus Rajasthan Royals match 50, venue Rajiv Gandhi international stadium Hyderabad, दिन और समय 2 मई गुरुवार शाम 7:30 बजे। लाइव ब्रॉडकास्ट और streaming details Star Sports network और Jio cinema app. Pitch report. Rajiv Gandhi international cricket stadium की पिच फ्लैट विकेट के लिए जानी जाती है। इस पिच पर स्पिनरों को अधिक सहयोग मिलेगा। इस पिच पर रन चेज करने वाली टीम को अब तक ज़्यादा सफलता मिली है। इस पिच पर पहली पारी का औसत स्कोर एक सौ अड़सठ रन है। Sunrisers Hyderabad की संभावित playing 11: Travis Head, Abhishek Sharma, Aiden Markram, Heinrich Klaasen wicketkeeper, Nitish Kumar Reddy, Shahbaz Ahmed, Abdul Samad, Pat Cummins कप्तान, भुवनेश्वर कुमार, मयंक मार्कंडे और टी नटराजन। Rajasthan Royals की संभावित playing 11: Yashasvi Jaiswal, Jos Buttler, Sanju Samson कप्तान व wicketkeeper, Rovman Powell, Shimron Hetmyer, Dhruv Jurel, R Ashwin, Trent Boult, Avesh Khan, Sandeep Sharma और युजवेंद्र चहल। संभावित बेस्ट बल्लेबाज संजू सैमसन या ट्रेविस हेड इस मैच में अपना दमखम दिखा सकते हैं। सैमसन ने पिछले मुकाबले में लखनऊ के खिलाफ 71 रनों की नाबाद पारी खेली थी। वहीं ट्रेविस हेड ने अपने होम ग्राउंड का भरपूर फायदा उठाना चाहेंगे और अपने पुराने लय में आते दिख सकते हैं।
संभावित बेस्ट गेंदबाज संदीप शर्मा ने लखनऊ के खिलाफ पिछले मुकाबले में सबसे ज़्यादा दो विकेट अपने नाम किया था। इस मैच में उनकी गेंदबाजी अहम रहने वाली है, क्योंकि वे अपने पुराने होम ग्राउंड में खेलेंगे। हैदराबाद के पिच पर उन्होंने बेहतरीन प्रदर्शन किया है। ऐसे में एसआरएच के बल्लेबाजों के लिए वह किसी खतरे से कम नहीं। कौन जीतेगा आज का match? Scenario one, Sunrisers Hyderabad ने टॉस जीतकर बल्लेबाजी चुनी। पावर प्ले स्कोर 90 से 100। पहली पारी का स्कोर 250। Sunrisers Hyderabad ने जीत दर्ज की। सिनेरियो टू, Sunrisers Hyderabad ने टॉस जीतकर गेंदबाजी चुनी। पावर प्ले स्कोर 70 से 80। पहली पारी का स्कोर 220 से 250। Rajasthan Royals ने बेहतरीन गेंदबाज के दम पर जीत दर्ज।